हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके एक नई वीडियो के अंतर्गत। और इस वीडियो के अंतर्गत दोस्तों जो हम लोग बात करने वाले हैं, आप लोगों को इन्फॉर्मेशन मिल ही गई होगी कि DSSSB के अंतर्गत जो है वो कुछ वैकेंसीज निकल कर आई हैं। वैकेंसीज तो बहुत सारी निकली हैं, लेकिन हम जो है टीचिंग की तैयारी करते हैं, तो टीचिंग के अंतर्गत कुछ वैकेंसीज निकली हैं। वो वैकेंसीज कौन सी है, कब इसके फॉर्म फिल किए जाएंगे, क्या इसका एग्जामिनेशन पैटर्न है, क्या इसकी फीस है, क्या इसका एज रिलैक्सेशन और कैसे हम लोग इसकी तैयारी शुरू कर सकते हैं, उन सभी चीजों के बारे में आज हम लोग बात करने वाले हैं। ठीक है, तो दोस्तों अभी जो है ये ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर कुछ दिनों के अंतर्गत ये जो आपका लिंक देखने को मिल रहा है ऑनलाइन वाला DSSSB वाला, इसके नीचे ऐड हो जाएगा। करंट वैकेंसीज के नीचे धीरे धीरे एक एक वैकेंसीज ऐड होती रहती हैं, तो यहां पर आपको ये जल्दी ही ऐड हो जाएंगे और वहां से आपका अप्लाई करने का जो पूरा प्रोसेस है वो शुरू हो जाएगा। ठीक है, अब ये क्या है वैकेंसीज, किसकी है किसकी नहीं है, उसके ऊपर हम लोग बात कर लेते हैं। आप लोगों के लिए मैंने पूरा यहां पर विवरण तैयार कर दिया है। क्या है देखो दोस्तों, ये है आपकी वैकेंसीज निकली थी कब, 22 तारीख को, कुछ दिन पहले ही वैकेंसीज निकली थी, जो कि किसकी थी, तो दोस्तों ये थी आपकी असिस्टेंट टीचर, जिसे आप लोग नर्सरी बोलते हो उनकी, और साथ ही साथ में आपकी किसकी, pgt की। ये आपकी दो वैकेंसीज निकली थी पोस्ट ग्रेजुएट टीचर की। अगर टीचिंग की बात करी जाए तो ये निकली है नर्सरी और pgt की। prt और tgt की कब तक आ सकती है उसके ऊपर भी बात करेंगे हम लोग, तो पहले हम इसकी बात कर लेते हैं। नर्सरी की बात करी जाए तो दोस्तों ध्यान रखिएगा, ये आपके म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन यानी कि दिल्ली के एमसीडी के अंतर्गत भी निकली है और साथ ही साथ में डायरेक्टर ऑफ एजुकेशन यानी कि डीओई के अंतर्गत भी निकली है। दिल्ली में आपके दोनों की दोनों की तरफ से, एक स्टेट गवर्नमेंट एक सेंट्रल गवर्नमेंट, दोनों की तरफ से आपको वैकेंसीज देखने को मिलती है। तो यहां पर आपकी दोनों की तरफ वैकेंसीज देखने को मिली है। ग्रेड पे की बात करी जाए तो बहुत अच्छी ग्रेड पे है, बयालीस सौ ग्रेड पे अप्रोक्सीमेटली छियासठ, साठ छियासठ हजार के आसपास आपकी यहां पर क्या मिलती है, सैलरी मिलती है। कितनी पोस्ट है तो देखो दोस्तों, कुल मिलाकर बात करी जाए तो यूआर की पोस्ट है 512 एमसीडी के अंतर्गत, डीओई के अंतर्गत है इक्यासी एटी वन और दोबारा न्यू दिल्ली म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन के अंतर्गत है 21। तो कुल मिलाकर जनरल सीट जो है वो 614 है। वहीं पर ही बात करी जाए ओबीसी के अंतर्गत 377 है, एससी के अंतर्गत एक सौ अंठानवे है, एसटी के अंतर्गत एक सौ पचपन, ओ सॉरी एक सौ पंद्रह, ईडब्ल्यूएस के अंतर्गत एक सौ इक्यावन और ऐसे करके कुल मिलाकर 1455 वैकेंसीज है। तो देखा जाए तो कुल मिलाकर 1455 वैकेंसीज कम नहीं होती, बहुत अच्छी वैकेंसीज है। DSSSB के अंदर जो वैकेंसीज निकलती हैं वो इन्हीं लेवलों पर निकलती है, 2 से लेकर साढ़े चार हजार के बीच में। ठीक है, तो नर्सरी पोस्ट के लिए ये आपकी वैकेंसीज है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है अभी मैं आपको बताऊंगा इसके भी। ठीक है, पीजीटी की बात करी जाए तो दोस्तों अलग अलग सब्जेक्ट के लिए PGT male Hindi, PGT female Hindi, PGT ऐसे करके बहुत सारे हैं। आप लोग जो भी आप लोग पीजीटी के लिए फॉर्म डाल रहे हो वो आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। फॉर्म कब से डालेंगे तो फॉर्म दोस्तों अभी नहीं डालेंगे, ये फॉर्म डालेंगे आपके अगले साल यानी कि 9/1/2024 से। तो अभी आप लोगों के पास अप्रोक्सीमेटली डेढ़ महीना है, डेढ़ महीने के आसपास आप बहुत सारी तैयारी कर सकते हो, क्योंकि डीओई का एग्जाम जो है अगर इसने नोटिफिकेशन निकाला है तो तीन महीने के अंदर सारा प्रोसेस ये कर लेता है। तो अप्रैल तक आपके सारे के सारे प्रोसेस, एग्जाम वगैरह, रिजल्ट वगैरह सब कुछ आ जाएगा आपका। तो समय आपके पास बहुत कम है, अभी से ही आप लोग तैयारी में लग सकते हो। तो 9 तारीख से अप्लाई करने शुरू होंगे और अगले महीने यानी कि दो दूसरे महीने में 7 तारीख तक ये आपके फॉर्म भरे जाएंगे। तो अप्रोक्सीमेटली 28 दिन का समय आपको मिलेगा फॉर्म भरने के लिए, ठीक है। तो इस डेढ़ महीने में आपको क्या करना है उसके ऊपर भी अब अभी हम चर्चा करेंगे। पहले हम बात कर लेते हैं दोस्तों इसके एग्जाम पैटर्न की। बात करें दोस्तों पीजीटी एग्जाम पैटर्न की, तो थोड़ा सा पीजीटी एग्जाम पैटर्न थोड़ा अलग है क्योंकि उसमें सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन होता है, ठीक है। वो हम बाद में बात कर लेंगे, लेकिन हम पहले बात कर लेते हैं नर्सरी वाले का। नर्सरी हो गया, पीआरटी हो गया, इन सभी का जो एग्जाम पैटर्न होता है वो सेम ही होता है। कुल मिलाकर कितने घंटे का पेपर होता है तो दोस्तों दो घंटे का। कितने घंटे का? केवल दो घंटे का एग्जाम होता है ये। और कितने नंबर का होता है तो दोस्तों 200 नंबर का होता है। नेगेटिव मार्किंग 101% इसमें नेगेटिव मार्किंग होती है। सही करोगे तो आंसर मिलेंगे, गलत करोगे तो जो मिले हैं वो भी काट लिए जाएंगे। कितने? तो पॉइंट टू फाइव ये आपके अंतर्गत नेगेटिव मार्किंग देखने को मिलती है। अगर आप पांच सही करते हो और एक गलत करते हो, सॉरी एक सही करते हो और चार गलत कर देते हो तो बराबर हो जाता है हिसाब किताब, ठीक है। तो नेगेटिव मार्किंग बिल्कुल है, ठीक। बात कर ली जाए दोस्तों इसके अंतर्गत पेपर जो पैटर्न होता है वो 200 क्वेश्चन पूछे जाते हैं और 200 नंबर के ही पेपर होता है, जो कि दो पार्ट में बटा रहता है। कितने पार्ट में? दो पार्ट में। 100 पार्ट का एक होता है और 100 एक होता है, तो कुल मिलाकर दो पार्ट होते हैं। पहली बात कर ली जाए पहले पार्ट की, तो पहले पार्ट में क्या क्या पूछा जाता है दोस्तों? तो जनरल अवेयरनेस पूछी जाती है, जनरल इंटेलिजेंस पूछी जाती है, अर्थमेटिक पूछा जाता है, हिंदी पूछी जाती है और इंग्लिश पूछी जाती है। तो कुल मिलाकर ये पांच सब्जेक्ट होते हैं। हर कोई सब्जेक्ट आपका 20-20 मार्क्स का होता है। कितने होता है? 20-20 मार्क्स का आपका होता है। तो कहने का मतलब ये है आपकी एसएसटी हो गई है, एक हो गया, दूसरा हो गया आपका मैथ्स, तीसरा हो गया आपका रीजनिंग, चौथा हो गया आपका लैंग्वेज। लैंग्वेज यानी कि यहां फिक्स है हिंदी और इंग्लिश, यहां पर कोई चॉइस नहीं होती है कि हमें चॉइस मिलेगी, ठीक है। हिंदी और इंग्लिश दोनों 20-20 नंबर के। तो कुल मिलाकर दोस्तों ऐसे ही 100 नंबर के पूछे जाते हैं। कितने? 100 नंबर के। बाकी बच गए दूसरे पार्ट बी 100 नंबर, तो ये आपका सब्जेक्ट वाला होता है। सब्जेक्ट कहने का मतलब है कि आपका सीडीपी का होता है। बिल्कुल दोस्तों DSSSB एक ऐसा एग्जाम है जिसमें 100 नंबर की सीडीपी पूछी जाती है। कितने नंबर की? 100 नंबर की। अब ये 100 नंबर में आपके सीडीपी में क्या-क्या पूछा जाता है दोस्तों? तो इसके अंतर्गत आपका चाइल्ड पेडागॉजी, Child pedagogy and psychology, ये तो आप लोगों की होती ही होती है, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों teaching aptitude and teaching methodology होती है, ठीक है। यहां पर आप अर्ली चाइल्डहुड की बात कर रहे हो तो ECCE जो एजुकेशन होता है वहां से भी आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे। कुछ रिसर्च सेंटर होते हैं उनके वहां से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, क्योंकि आप नर्सरी का दे रहे हो तो नर्सरी में आपका ये वाला पोर्शन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, यहां से आपके एग्जाम में बहुत ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। और कुछ अलग अलग अधिवेशन हुए थे वो आपके टीचिंग एप्टीट्यूड में ही आ जाते हैं। तो कुल मिलाकर आपका 100 नंबर का पेपर यहां से देखने को मिलता है। सीडीपी यहां पर बहुत ही अच्छे लेवल की पूछी जाती है 100 नंबर की, ठीक है। ऑनलाइन सर्च मारोगे तो आपको मिल जाएगा एनटीटी DSSSB ऑनलाइन एग्जाम जो हुए थे, हाँ ये ऑनलाइन ही एग्जाम होते हैं, वहां पर आपके पेपर रखे होंगे, वहां से आप पेपर में चेक कर सकते हो किस तरीके के पेपर पूछे गए थे, ठीक है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से आपको पता चलता है क्या सिलेबस है क्या सिलेबस नहीं है। मेन देखो दोस्तों, child psychology and pedagogy and teaching aptitude and teaching methodology कोई बड़ी बात नहीं है, हमने चैनल पर तैयार करवा रखा, आप चैनल पर वीडियोस देख भी सकते हो, पेड कोर्सेज भी थे वहां पर भी देख सकते हो, और साथ ही साथ में दोस्तों फ्री में अगर आप सेल्फ स्टडी करना चाहो तो वैसे भी कर सकते हो। मेन बच्चा जो फंसता है ना दोस्तों वो इसके अंतर्गत फंसता है। तो इसके लिए दोस्तों दो इंपॉर्टेंट चीज है, एक एनआईओएस की बुक है और एक आपकी एनसीईआरटी जो है वहां की बुक है। दोनों की दोनों बुक क्या है, दोनों इंग्लिश में भी है हिंदी में भी अवेलेबल है, फ्री ऑफ कॉस्ट है, मैं आपको अभी दिखा दूंगा समझा दूंगा उस चीज के बारे में, ठीक है। चलो पहले देख ही लो ये जो आप ईसीईसी वाली बात कर रहे हो कहां से तैयार करोगे। तो दोस्तों अगर आप लोग एनसीईआरटी की वेबसाइट के ऊपर आते हो, किसके ऊपर, एनसीईआरटी की वेबसाइट के ऊपर आते हो, तो आप यहां पर देखोगे तो सारे के सारे फ्रेमवर्क रखे हुए हैं आपके, 2022 वाला, पंद्रह पांच वाला, 2000 वाला, सारे यहाँ फ्रेमवर्क रखे हुए हैं। तो इनके ऊपर तो निगाह आप लोगों को डालनी ही डालनी है, एग्जाम यहां से पूछा ही जाता है। लेकिन साथ ही साथ में दोस्तों अगर आप थोड़ा सा नीचे आओगे, नीचे कहने का मतलब कहां पर आओगे, ये रहा अर्ली चाइल्डहुड एजुकेशन, ये वाला। तो ये वाला देखोगे तो ये हिंदी और इंग्लिश दोनों में पोर्शन में है, आपको जिसमें तैयार करना है उसमें तैयार कर लीजिए। जैसे कि देखो हिंदी में है, छोटे बच्चों को, क्यों आप छोटे बच्चों को पढ़ाने वाले हो, नर्सरी वालों को पढ़ाने वाले हो, तो उनको कैसे पढ़ाते हो, किस तरीके से पढ़ाते हो, वो आप लोगों का ये पूरा का पूरा पेपर है। कुल मिलाकर बात करी जाए तो कितने पेज का है दोस्तों, तो 67 पेज का है। इसके ऊपर जरूर निगाह मार लीजिएगा क्योंकि आपके एग्जाम में, यहां से आपके एग्जाम में बहुत ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बहुत ज्यादा, क्योंकि आप छोटे बच्चों को पढ़ाने वाले हो तो छोटे बच्चों को किस तरीके से पढ़ाया जाता है। देखो ये रहा, ये मैंने आपका हिंदी वाले में खोला है, इंग्लिश वालों में खोलोगे तो इंग्लिश वाले में भी खुल जाएगा। देखो ये सारी की सारी चीजें लिख रखी हैं, चैप्टर वन चैप्टर टू करके। ये पूरा का पूरा आप लोगों को 67 पेज का है, जो नर्सरी की तैयारी कर रहा हो प्लीज इसको पढ़ लीजिएगा। ये देख सकते हो नवजात शिशु को किस तरीके से पढ़ाया जाता है, किस तरीके से समझाया जाता है, किस तरीके से क्या किया जाता है, वो सारी की सारी चीजें यहाँ दे रखी है। इसी के साथ साथ में दोस्तों अगर आप लोग एनआईओएस के ऊपर आते हो, किसके ऊपर आते हो? एनआईओएस के ऊपर आते हो। तो एनआईओएस के ऊपर प्रोग्राम में जाइएगा, प्रोग्राम में जाकर आप डीएलएड में जाइएगा, डीएलएड में जाकर यहाँ आओगे तो आप स्टडी मटेरियल पे आ जाओगे। स्टडी मटेरियल में आपने जिसमें भी चुनना है उसमें चुन लीजिएगा, मैंने हिंदी इंग्लिश में चुन लिया है। तो इसके नीचे आओगे तो नीचे आपका ईसीईसी करके एक कोर्स है, ठीक है, वो वाला जरूर देख लीजिएगा, वो भी आपके क्या है, छोटे बच्चों को पढ़ाने के लिए है। तो ये दोनों की दोनों, वैसे आप एनआईएस हमारे यहाँ पर किसी काम का नहीं रहा है, लेकिन स्टडी मटेरियल आज भी इसके काम के बहुत ही अच्छे स्टडी मटेरियल है इनके, ठीक है। तो उनको जाकर जरूर तैयार कर लीजिएगा, इससे आप लोगों को क्या मिल जाएगा, तो जो ईसीईसी का पार्ट आने वाला है ना, ये आप लोगों को तैयार हो जाएगा। आप पेपर उठाकर देखिएगा, इसमें बहुत ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं नर्सरी वाले में। बाकी पीआरटी, टीजीटी, पीजीटी में आप जो जर्नल पेपर आता है उसके अंतर्गत ये वाला पोर्शन इतना नहीं पूछा जाता जितना इसमें पूछा जाता है। उसमें दो तीन नंबर का ही पूछा जाता है, ज्यादा नहीं। इसमें तो भर भर के पूछे जाते हैं आपके नर्सरी के बच्चों को पढ़ाने वाले हो तो इसको छोड़ नहीं सकते आप लोग, ठीक है। ये बात हो गई आपके सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन की। अब बात कर लेते हैं दोस्तों इसके एज रिलैक्सेशन की। तो कोई भी दोस्त अगर जनरल कैटेगरी के अंतर्गत है तो 30 साल का है तो आप लोग फॉर्म डाल सकते हो 30 साल के अंदर अंदर, ठीक है। 30 साल से ज्यादा हो तो फॉर्म नहीं डाल सकते, ध्यान रखिएगा, ठीक। एससी एसटी वालों को 5 साल एक्स्ट्रा मिलते हैं, ओबीसी वालों को 3 साल एक्स्ट्रा मिलते हैं, पीडब्ल्यू वालों को 10 साल ज्यादा मिलते हैं, पीडब्ल्यू प्लस एससी एसटी को 15 साल, पीडब्ल्यू ओबीसी को प्लस में 13 साल में मिलते हैं। तो आप देख लीजिएगा आप किस क्राइटेरिया के अंतर्गत हो, उस क्राइटेरिया के अंतर्गत आपको देखने को मिल जाएगा। और बाकी रही तो 100 रुपए इसकी फीस होती है। फॉर्म भरने की कितनी फीस होती है दोस्तों? 100 रुपए फीस होती है इसकी, ठीक है। एक ये बात हो गई। साथ ही साथ में दोस्तों ध्यान रखिएगा, इसके अंतर्गत ये पूरा का पूरा क्या है आपका, तो ये पूरा का पूरा एजुकेशन क्वालिफिकेशन है। किसकी? तो है आपकी नर्सरी वाले की। पीजीटी वाले की तो पता ही आपको पोस्ट ग्रेजुएशन होना चाहिए, सीटेट में उसमें कोई जरूरत नहीं होती है। इसमें आपकी सारी की सारी चीजें देखनी होती है। क्या क्या देखना होगा देखो, पहला, या तो आप सीनियर सेकेंडरी स्कूल के अंतर्गत यानी कि ट्वेल्थ तक आप वो पास होने चाहिए और कम से कम आपके 45 मार्क्स होने चाहिए। कितने? कम से कम 45 मार्क्स, मतलब 10 प्लस टू के अंतर्गत आपकी शिक्षा होनी चाहिए पूरी की पूरी कंप्लीट, और कम से कम आपको 45% मार्क्स चाहिए आपको, ठीक है। और कम से कम आप 10वीं कक्षा तक, कौन सी कक्षा तक? क्लास 10 तक आप लोगों के पास क्या होनी चाहिए दोस्तों? हिंदी होनी चाहिए। ये डी प्लस भी अनिवार्य करता है, ध्यान रखिएगा। आपको पता होना चाहिए 10 तक आप लोगों ने हिंदी पढ़ी होनी चाहिए, एक ये बात करता है। साथ में दोस्तों डिप्लोमा और सर्टिफिकेट, जो कि आपका नर्सरी टीचर एजुकेशन प्रोग्राम के अंतर्गत आप लोगों को पता होना चाहिए दोस्तों, अलग से एक कोर्स आता है एनटीटी करके या ईटीटी करके, ध्यान रखिएगा वो कोर्स होना चाहिए आपका। वो कितना?
दो साल का। ध्यान रखिएगा, कुछ समय पहले जो है वो आपका ये कोर्स जो होता था एनटीटी का, जिसे आप ईटीटी भी बोलते हो, एक साल का हुआ करता था, ठीक है। वो वाला वैलिड नहीं है, कम से कम आपका दो साल वाला होना चाहिए, ठीक है। ये साफ साफ कह रहे हैं, कम से कम आपका दो साल वाला होना चाहिए डिप्लोमा, या फिर बीएड के अंतर्गत, जैसे बीएड नॉर्मल होता है, स्पेशल होता है, वैसे एक नर्सरी वाला होता है बीएड, तो ये आप लोगों का होना चाहिए किसी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से, ये नहीं कि आप किसी से भी कर लो, ठीक है। तो किसी गवर्नमेंट अप्रूव्ड इंस्टीट्यूट से होना चाहिए जो बीएड नर्सरी, बीएड आपके अलग अलग कोर्स होते हैं, तो नॉर्मल बीएड वाला नहीं, स्पेशल बीएड वाला नहीं, नर्सरी वाला बीएड होता है, ठीक है। या तो आपने एनटीटी वाला कोर्स कर रखा हो दो साल वाला, पीआरटी वाला कोर्स नहीं, पीआरटी वाला डीएलएड अलग होता है, ये वाला अलग है, ठीक है। तो वो दो साल वाला होना चाहिए, या फिर बीएड होना चाहिए नर्सरी वाला, वो वाला होना चाहिए। तो दोनों में से आपने कुछ भी कर रखा हो तो आप एलिजिबल हो, फॉर्म भर सकते हो। और आप लोग सेकेंडरी लेवल तक, लो भाई क्या कर रखा है इसने, सेकेंडरी लेवल तक, यानी कि दसवीं तक आप लोगों का क्या होना चाहिए, कम से कम हिंदी होना चाहिए। क्या होना चाहिए, हिंदी होनी चाहिए। ये आप लोग बोल रखा है, जबरदस्त जरूरी है। अगर किसी के पास हिंदी नहीं है तो अलग अलग जगह से, संस्था से दसवीं क्लास में एनओएस से आप हिंदी लेकर ले सकते हो, टेंथ दोबारा दे सकते हो, ठीक है। तो ये आपकी क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। बाकी इसके अलावा कोई और क्वालिफिकेशन नहीं बोल रखी है, क्योंकि सीटेट तो आपका नर्सरी में होता नहीं है, तो इसलिए उसकी आवश्यकता नहीं है। डायरेक्टली इसका फॉर्म भरो और एग्जाम दो, और एग्जाम देकर पास करो, कोई इंटरव्यू नहीं है, डायरेक्टली आपकी नौकरी लगेगी। कितने ग्रेड पे पर, तो बयालीस सौ ग्रेड पे के ऊपर अप्रोक्सीमेटली सिक्सटी प्लस आपकी सैलरी जाती है यहाँ पर, ठीक है। 58, 59 के आसपास सैलरी जाती है, तो काफी अच्छी सैलरी आपकी जाएगी, ध्यान रखिएगा, काफी अच्छे यहाँ पर आपकी इनकम होती है, ठीक है। और छोटे बच्चों को पढ़ाना है, ध्यान रखिएगा, ये छोटे बच्चों का पढ़ाने में मेन यही होता है दोस्तों कि यहाँ पर टीचर जो होती है वो कौन होती है, फीमेल होती है। कौन होती है, फीमेल होती है। यहाँ पर अभी दे नहीं रखा, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर अधिकतर कौन होती है, फीमेल होती है, मेल के यहाँ पर अलाउ नहीं होता है। बाकी ऐसा कुछ दिया नहीं है अभी, डिटेल नोटिफिकेशन जब आएगा मैं आपको और ज्यादा इसकी चीज में डिटेल में बता दूंगा, ठीक है। तो कुल मिलाकर दोस्तों ये था कैसे तैयारी करनी है, वो मैंने आपको बता ही दी है किस तरीके से करनी है। जर्नल पेपर तैयारी करने के लिए वही आपके जो नॉर्मल बुक्स होती हैं, जर्नल बुक्स होती हैं, वो आपको पढ़नी है, या फिर आप लोग सिक्स टू टेन तक की बुक्स पढ़ सकते हो। अगर आप सिक्स टू टेन तक की बुक पढ़ोगे तो इसके अलावा आपको और कुछ करने की जरूरत नहीं है। हंड्रेड एंड वन परसेंट पूरा पेपर आपका यहां से फंसता है, चाहे एसएसटी ले लो, चाहे इंग्लिश ले लो, चाहे हिंदी ले लो, चाहे और कोई सब्जेक्ट ले लो। अब कई दोस्त कहेंगे सर रीजनिंग, रीजनिंग आप जर्नल कोई भी बुक ले सकते हो जिसमें आपके कुल मिलाकर सात से आठ टॉपिक है, वहीं से ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जैसे कि नंबर काउंटिंग हो गया, मिसिंग नंबर हो गया, या फिर क्लॉक वगैरह हो गया, कैलेंडर वगैरह हो गया, यहीं से ही क्वेश्चन आपके देखने को मिलते हैं। तो जर्नल पेपर ले लीजिएगा, आराम से वहां से आप लोग तैयारी कर सकते हो। ये रही तैयारी, ये मेन तैयारी समय लेती है। इस तैयारी की बात करी जाए तो मैंने तैयारी करवा भी रखी है, दोबारा करवा दूंगा, आप दोबारा देख सकते हो उन चीजों के बारे में, ठीक है।
चलिए, तो ये थी दोस्तों आपकी नर्सरी वाली की बात। बात कर लेते हैं आप पीआरटी और टीजीटी की। तो देखो दोस्तों, कहीं ना कहीं अब डी ट्रिपल एस भी क्या हो गया है, एक्टिव हो गया है। तो डी ट्रिपल एस भी एक्टिव होने का मेन रीजन ये भी आप लोगों को पता है कि इलेक्शन आने वाले हैं, तो इसलिए दोस्तों इलेक्शन के समय पर हमारी भारत सरकार जग जाती है। तो इसलिए दोस्तों आप अपनी कमर कस लीजिए, आप लोगों के पास अब समय नहीं है। अगर इनकी वैकेंसीज देखने को मिल रही है तो इसी के आसपास आपको टीजीटी और पीआरटी की वैकेंसीज भी देखने को मिलेंगी, क्योंकि पीआरटी में भी बहुत सारी सीट खाली है। पीआरटी में अगर वैकेंसीज आएंगी तो अप्रोक्सीमेटली तीन हजार से चार हजार के आसपास वैकेंसीज आपको देखने को मिलेंगी, ठीक है। तो इसलिए दोस्तों अगर आप लोग यहां तैयारी कर रहे हो तो ये सेम आपको तैयार करना है उसके लिए भी, पीआरटी के लिए भी, जर्नल पेपर तैयार करना है पीआरटी के लिए भी, तो वहां पर भी आपका यही है। तो इसलिए जो आप इस बार जो सीटेट दे रहा है ना, वो सीटेट पर बड़ा जोर से ध्यान दीजिएगा। आने वाला समय आप लोगों के लिए नौकरी ढूंढ के रख रखा है, ठीक। उम्मीद करता हूं अब आप लोगों को समझ में आ गया होगा। बाकी कोई भी कैंडिडेट ऐसा जो कि अपेयरिंग है, एलिजिबल नहीं है, ध्यान रखिएगा। आप लोग अपेयरिंग वाले कोई सोचोगे सर मेरा अभी अपेयरिंग में है, फाइनल ईयर में हूं, मैं हो जाऊंगा, मैं कर लूं सकता हूं, नहीं डियर, आपका पास होना चाहिए, सर्टिफिकेट या डिप्लोमा आपके हाथ में होना चाहिए, ठीक है, तब जाकर अप्लाई कर सकते हो। अपेयरिंग वाला कोई भी अप्लाई नहीं कर सकता इसके अंतर्गत, ओके। चलिए, तो ये थी दोस्तों आज आप लोगों के लिए एक इंफॉर्मेशन, उम्मीद करता हूं आप लोग समझ गए होंगे। तो आज के लिए, अभी के लिए बस इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी एक नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए सभी दोस्तों को धन्यवाद।